हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं बिल्कुल अच्छे होंगे, बिल्कुल बेस्ट तरीके से आप अपना काम कर रहे होंगे। भारत और Australia के बीच में कल से टेस्ट मैच की शुरुआत तो है, लेकिन आज दोनों कप्तानों का प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ। एक तरफ पैट कमिंस आए जो कि Australia के कप्तान हैं, दूसरी तरफ JASPRIT BUMRAH आए जो कि भारतीय टीम के कप्तान हैं। और इस समय जो मैं वीडियो बना रहा हूं उसमें मैं आपको बताऊंगा कि JASPRIT BUMRAH ने क्या-क्या कही है अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में। हालांकि काफी लंबा चौड़ा उनका प्रेस कॉन्फ्रेंस था, लेकिन इंपॉर्टेंट पांच बातें क्या कही हैं JASPRIT BUMRAH ने वो मैं हाईलाइट कर दूंगा। हालांकि पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में ही आपको बता दूंगा। और साथ ही साथ क्या JASPRIT BUMRAH ही बॉर्डर गावस्कर टूर्नामेंट के पांचों टेस्ट मैच में कप्तानी करेंगे, इसको लेकर के भी JASPRIT BUMRAH ने बयान दिया है। Australia के पास में कितना दम है ये अब भारतीय टीम देखने के लिए तैयार है। JASPRIT BUMRAH काफी खुश नजर आए, काफी मतलब कहते हैं ना कि कप्तानी जो उनको मिली है उसको एंजॉय करते हुए नजर आए और ये उनके चेहरे पर साफ तौर पर नजर आ रहा था। मतलब लग रहा था कि यार कप्तान बनना चाह रहे थे, लग रहा है कि कप्तानी को ये बहुत ज्यादा दबाव के तौर पर नहीं देख रहे हैं, बल्कि ये एंजॉय कर रहे हैं। मतलब ऐसा लग रहा है कि JASPRIT BUMRAH कप्तानी में कमाल कर सकते हैं। और इसको लेकर के भी उन्होंने कहा कि जो दुनिया कहती है कि तेज गेंदबाज कप्तानी नहीं कर सकते हैं, तो पैट कमिंस ने कप्तानी की है, कपिल देव का नाम उन्होंने लिया और उन्होंने कहा कि फिर मैं क्यों नहीं कप्तानी कर सकता हूं। यानी कि BUMRAH एक तरीके से कहने की कोशिश कर रहे थे कि भाई अगर भविष्य में रोहित शर्मा के बाद किसी कप्तान को आप देख रहे हो तो JASPRIT BUMRAH पूरी तरीके से तैयार हैं। और यह बात उन्होंने 2022 में भी कही थी जब विराट कोहली ने अपना आखिरी टेस्ट मैच में कप्तानी की थी और उसके बाद उन्होंने कप्तानी छोड़ी थी। लेकिन तमाम चीजों को साइड में रखते हैं, क्या कहा है JASPRIT BUMRAH ने मैं आपको बता देता हूं। लेकिन आप सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, अपनी राय भी दीजिएगा, क्योंकि सबसे बड़े टूर्नामेंट की शुरुआत होने जा रही है और सबसे बेस्ट तरीके से कवरेज आपके लिए SPORTS TALK लेकर के आया है। तो भाई BUMRAH ने सबसे पहली बात कही कि हम लोग पूरी तरीके से तैयार हैं, वी आर वेल प्रिपेयर्ड, यानी कि हम लोग पूरी तरीके से तैयारी कर चुके हैं और इस मैच को लेकर के हम लोग काफी एक्साइटेड हैं। Perth test match को लेकर के हम लोग काफी एक्साइटेड हैं। यानी कि जो तैयारी को लेकर के सवाल था कि क्या भारतीय टीम को पर्याप्त समय मिला, क्या आपने एक्लिमेटाइज किया इन कंडीशंस को, पिच को समझने की कोशिश की, उन्होंने कहा कि सब कुछ किया है। बहुत सारे अनुभवी प्लेयर्स हैं जो कि इस पिच को बहुत अच्छी तरीके से पहले से जानते हैं, कई सारे प्लेयर्स हैं जो कि खेल चुके हैं, मैं भी खेल चुका हूं और इसीलिए हमें बहुत ज्यादा समय नहीं लगा। और जो युवा खिलाड़ी हैं जो पहली बार Australia में आए हैं उनको भी अच्छा खासा वक्त मिला है, वो भी बहुत अच्छी तरीके से इस कंडीशंस को जान चुके हैं, इन कंडीशंस को जान चुके हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा है कि जब भी आप मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं तो आपका प्रदर्शन और ज्यादा निखर करके सामने आता है। JASPRIT BUMRAH से कप्तानी के बारे में सवाल किया गया, उन्होंने कहा कि मैंने बचपन से रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, यानी कि अपने अर्ली डेज को उन्होंने इंक्लूड किया और उन्होंने कहा कि जब भी मेरे ऊपर में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है मैं अपने आप को और बढ़िया तरीके से प्रिपेयर करता हूं और मैं कप्तानी को एंजॉय करता हूं और मैं अपनी कप्तानी में अपना बेस्ट दे सकता हूं, क्योंकि मुझे पता होगा कि कब मुझे गेंदबाजी करनी है, मुझे पता होगा कि कब मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है और मुझे पता होगा कि कब मुझे साइड में जाकर के शांति से खड़ा रहना है। यह JASPRIT BUMRAH का स्टेटमेंट है, यानी कि वो काफी खुश नजर आए। इसके अलावा उन्होंने ये भी बात कही है कि आ, मैं अपनी कप्तानी में जो बेस्ट दूंगा। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि भाई बॉलर्स जो है ना वो काफी तेज दिमाग के होते हैं और बॉलर्स ज्यादा मेहनत करते हैं बल्लेबाजों से और बॉलर्स को चैलेंज ज्यादा पसंद होता है। यानी कि कप्तानी के बारे में ही उन्होंने डिटेल में कहा कि भाई एक गेंदबाज के तौर पर आप देख लीजिए कि दुनिया में कई सारे सफल कप्तान हो चुके हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भाई आप 100 रन बनाए टेस्ट मैच में या 50 रन बनाए टेस्ट मैच में, पिछले टेस्ट में, वो कोई मायने नहीं रखता। आप 5 विकेट लेकर के आए या आपका कोई विकेट आपको नहीं मिला पिछले टेस्ट मैच में, ये कोई मायने नहीं रखता। सिर्फ और सिर्फ मायने रखता है कि आने वाले टेस्ट मैच में आपको जीरो से शुरू करना है। और ये बहुत बड़ी बात कही है JASPRIT BUMRAH ने। उन्होंने कहा है कि मैं युवाओं से यही कहता हूं कि भाई पिछले टेस्ट मैच में क्या हुआ उसे भूल जाइए, चाहे शतक लगा तो भी भूल जाइए, जीरो पर आउट हुए तो भी भूल जाइए, आपने बहुत बढ़िया गेंदबाजी की तो भी भूल जाइए, बहुत खराब गेंदबाजी हुई तो भी भूल जाइए, क्योंकि अगले टेस्ट मैच में ये सभी चीजें जो हैं वो कुछ मैटर नहीं करती है। मैटर एक ही चीज करता है, सेल्फ बिलीफ। अगर आपको यकीन है कि आप ऑस्ट्रेलिया में सफल हो सकते हैं, अगर आपको यकीन है कि आप Perth test match में बेहतर कर सकते हैं, स्पाइसी विकेट पर बेहतर कर सकते हैं, तो दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती है। यह JASPRIT BUMRAH का बयान है। उन्होंने पूरी तरीके से टीम को मोटिवेट करने की कोशिश की है। पैट कमिंस के बारे में उन्होंने कहा कि भाई कमाल की वो कप्तानी कर रहे हैं, एंड ऑब्वियस सी बात है कि पैट कमिंस एक तेज गेंदबाज हैं, उसको लेकर के उन्होंने कहा। और उन्होंने कहा है कि न्यूजीलैंड से जो हमें हार मिली उससे अब हम आगे निकल चुके हैं, और जब हम ऑस्ट्रेलिया में आए तो पहले दिन ही टीम की मीटिंग में हमने इसी पर चर्चा किया कि जो हो गया सो हो गया। वहां के कंडीशंस अलग थे, न्यूजीलैंड के पास में अलग किस्म के गेंदबाज थे, यहां के कंडीशंस अलग हैं, यहां पर अलग तरीके का चैलेंज है और हमें इस चैलेंज को स्वीकार करते हुए अपनी तैयारी करनी है। और हमारे पास में पर्याप्त समय था जो हमने तैयारी की है और 100% हमारी टीम जो है वो पहले टेस्ट मैच के लिए पूरी तरीके से तैयार है, हम अपना बेस्ट देंगे। आ, एक जर्नलिस्ट ने उनसे कहा कि JASPRIT BUMRAH मीडियम पेसर, तो उन्होंने कहा कि मुझे मीडियम पेसर मत कहिए क्योंकि मैं 150 किलोमीटर की रफ्तार से गेंदबाजी ऑलरेडी कर चुका हूं, तो मैं मीडियम पेसर तो नहीं है, हंसने लगे। लेकिन इस पिच के बारे में उन्होंने कहा, ऑस्ट्रेलिया को चैलेंज भी किया।
यानी कि जो कहा जा रहा है कि भाई बाउंसी पिच होगी, खतरनाक पिच होगी, बल्लेबाजों के लिए यहां पर रन करना बड़ा मुश्किल होगा। हालांकि जो एवरेज स्कोर है पर्थ के इस मैदान पर, ऑप्टस मैदान पर, वो 450 से ऊपर है फर्स्ट इनिंग में। लेकिन बुमराह ने कहा कि अगर स्पाइसी विकेट है और अगर गेंदबाजों की मददगार विकेट है तो हमारे पास में भी एक से बढ़कर के एक तगड़े गेंदबाज हैं। प्लेइंग 11 को लेकर के बुमराह ने क्लियर कट कर दिया है कि भाई हमने प्लेइंग 11 डिसाइड कर ली है, हमने तमाम खिलाड़ियों को इन्फॉर्म कर दिया है, लेकिन मीडिया में हम नहीं बताएंगे, आप लोगों को पता चलेगा जब प्लेइंग 11 के बारे में आपको टॉस से ठीक पहले या टॉस के बाद आपको बता दिया जाएगा कि कौन-कौन से खिलाड़ी खेलते हुए नजर आए। साथ ही उन्होंने नीतीश रेड्डी के बारे में कहा कि बहुत अच्छे प्लेयर हैं। युवाओं के बारे में उन्होंने कहा कि तमाम जो युवा खिलाड़ी हैं वो काफी आत्मविश्वास के साथ में इस समय ऑस्ट्रेलिया पहुंचे हुए हैं और अच्छी बात यह है कि इन सबको एक्सपोजर मिला हुआ है, बड़े-बड़े मैचेस ऑलरेडी खेल चुके हैं और ऐसे में अब आपको इनको बहुत ज्यादा सिखाने की जरूरत नहीं है और ये चैलेंज लेने के लिए तैयार हैं, ये टीम के लिए बेहतर करने के लिए तैयार हैं। रोहित शर्मा के बारे में उन्होंने कहा है और उसके बाद विराट कोहली के बारे में भी उनसे कहा गया कि आपने पहले टेस्ट मैच में अब कप्तानी कर रहे हैं, तो क्या आप पांचों टेस्ट मैच में आप कप्तानी करेंगे? रोहित को कहेंगे कि चलो मैं ही कर लेता हूं पांचों टेस्ट मैच में कप्तानी। तो Jasprit bumrah ने कहा कि यार मैं तो नहीं कहूंगा रोहित शर्मा को कि मैं पांचों टेस्ट मैच में कप्तानी कर लेता हूं, बाकी देखी जाएगी। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैनेजमेंट कहती है बुमराह को आप कप्तानी करें तो बुमराह इस चैलेंज को स्वीकारने के लिए तैयार है, ही is happy. और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि रोहित शर्मा सीरीज शुरू होने से पहले उन्होंने मेरे से बातचीत की थी, लेकिन वो भी श्योर नहीं थे कि वो पहले टेस्ट मैच में खेलेंगे नहीं खेलेंगे। लेकिन जब मैं ऑस्ट्रेलिया आया तो टीम मैनेजमेंट ने मुझे क्लियर कर दिया कि आप ही पहले टेस्ट मैच में कप्तानी करोगे। विराट कोहली के बारे में उन्होंने कहा कि देखिए वो लेजेंड बल्लेबाज हैं, इस खेल को खेलने वाले one of the great batsman हैं और उनको मैं क्या सुझाव दूंगा, उनको क्या मैं समझाऊंगा, उनकी कप्तानी में तो मैंने डेब्यू किया है और अभी भी उनका जो वर्क एथिक है, जो मेहनत करते हैं, वो भाई साहब अलग लेवल का है। विराट कोहली के बारे में ये कहा Jasprit bumrah ने और उन्होंने कहा कि एक आध सीरीज में रन नहीं बनाने से आप सवाल करने लग जाओ वो ठीक नहीं है, लेकिन पूरा यकीन है कि विराट कोहली 100% रन करके आपको देंगे। तो ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रहा Jasprit bumrah का। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक चीज जो मैंने रियलाइज की उनके बॉडी लैंग्वेज से, वो ये है कि वो काफी खुश नजर आए, हंसते हुए नजर आए। और मुझे लगता है कि लिटरली जो उन्होंने बात कही ना कि मैं चैलेंज लेना पसंद करता हूं, वो कप्तानी का चैलेंज लेकर के काफी खुश नजर आए। 2022 को लेकर के भी मैंने कई बार कहा है कि उन्होंने स्टेटमेंट दिया था कि अगर मैनेजमेंट मुझे कप्तान बनाती है तो मैं कप्तानी करने के लिए तैयार हूं, जब विराट कोहली ने संन्यास लिया था, और I mean Virat Kohli ने कप्तानी को छोड़ा था, तब उन्होंने कहा था कि मैं कप्तानी करने के लिए तैयार हूं। पर वो काफी खुश नजर आए और मुझे लगता है कि इसी खुशी नोट पर भारतीय टीम अगर दमदार प्रदर्शन कर दे Perth test match में तो इससे अच्छी बात क्या होगी। लेकिन आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को जरूर लाइक कर लीजिएगा।